Expansion का Exercise 2B का हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसमें जो है हम पहले भी बता चुके हैं, इसमें से वही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। एंड तो देखिए यहाँ पर हम क्वेश्चन बता चुके थे, आज जो है हम आगे बताने वाले प्रश्न। देखिए यहाँ पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टेन है, जैसे देखिए ten one by two log one plus x का होल पावर टू है, मतलब इसका आपको पूरा स्क्वायर है। तो चलिए ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, वही हम बनाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन, यहाँ पर question number ten one by two log one plus x का होल पावर टू बराबर हमारे पास देखिए इतना है। और यहाँ पर क्या करना, हमने मान लिया y बराबर one by two log one plus x का होल स्क्वायर। यहाँ पर x के जगह पर हमने जीरो पुट कर दिया तो लॉग वन का मान कितना होता है, जीरो होता है, तो हमारे पास जीरो आ चुका है, मतलब y जीरो। वाई जीरो मतलब हो गया आपको एफ जीरो, मतलब एफ जीरो समझते हैं बिल्कुल। यहाँ पर जो हम प्रयोग कर रहे हैं, किसका प्रयोग कर रहे हैं, Maclaurin theorem का। वहाँ उसके लिए सूत्र क्या होता है वो सूत्र आपको पता होना चाहिए। हमको सबसे पहले उसमें इसमें जो है आपको एफ जीरो निकालना पड़ता है, फिर आपको जो है अब क्या निकालना पड़ेगा एक्स, तो आपको यहाँ पर एफ डैश आपको फिर जीरो निकालना पड़ता है, इसी प्रकार ये चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको एफ डैश जीरो भी चाहिए। तो ये जो हमारा फंक्शन है ये तो y बराबर जिसको मान लिया, इसको आप डायरेक्ट फंक्शन भी मान सकते, कोई मुश्किल नहीं है। अब देखिए यहाँ पर एफ जीरो बराबर हमारा जीरो आ चुका है, वाई वन निकाल लेते हैं। वाई वन बोले तो आपको क्या, ये एफ डैश एक्स, यहाँ पर देखिए वाई वन निकाल लिया, वन बाई टू कैसे हो गया, तो ये वाई है, इसका वन बाई टू बाहर, ये कांस्टेंट था, ये आपको क्या लग जाएगा लॉग वन प्लस एक्स का, ये टू बगल में आ जाएगा, ये लॉग वन प्लस एक्स रहेगा, फिर लॉग वन प्लस एक्स का differentiation one by one plus x और वन प्लस एक्स का differentiation zero plus one, chain rule लग जाएगा यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर वाई वन, ये वाई वन है, ये वन प्लस एक्स से multiply y one into one plus x बराबर लॉग वन प्लस एक्स आ चुका है, टू से टू कैंसिल। इसे हमने इक्वेशन वन मान लिया क्योंकि आगे भी इसका डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा। पुट एक्स बराबर जीरो, हमने कहा क्या एक्स के जगह पर जीरो पुट कर दिया, तो देखिए क्या आ चुका है y one zero one plus zero, जहाँ भी एक्स है वो जीरो, मतलब ये भी जीरो, वाई वन जीरो का मान आ चुका है जीरो, मतलब ये भी आपका जीरो आ चुका है, मतलब हमको और निकालना पड़ेगा, कम से कम कम से कम तीन मान निकालना चाहिए जीरो को छोड़कर। अगेन डिफ्रेंशिएशन करते इक्वेशन वन का, तो वन का फिर से डिफ्रेंशिएशन करते वाई वन, ये zero plus one, one plus x y two, one बट्टा वन प्लस एक्स। अब देखिए यहाँ पर आपको लॉग वन प्लस एक्स का तो इतना आ चुका है, ये zero plus one, one plus x का, फिर से हमने इसको इधर भेज देंगे तो अगला टर्म हमारा आसानी से निकल जाएगा। यहाँ पर एक्स के जगह पर जीरो पुट किया, y one zero, one plus zero, y two zero बराबर वन। अब देखिए तो ये वाई वन जीरो हो गया क्योंकि एक्स के जगह पर जीरो, ये वाई वन में जीरो लगा देते हैं, ये वन प्लस एक्स है तो एक्स के जगह पर जीरो, ये वाई टू जीरो, ये तो वाई टू जीरो का मान निकाल चुके हैं, नहीं निकाल चुके, वाई वन जीरो का मान जीरो है तो हमने जीरो रख देंगे। यहाँ पर वाई टू जीरो का मान तो निकालना ही है, वन है, तो वाई टू जीरो का मान आ चुका है वन, मतलब ये हमारे को ये काम का चीज़ आ गया, एफ डबल डैश जीरो का मान आ चुका है वन। एंड इक्वेशन टू में ये हमारा इक्वेशन टू है, इससे हमने ऊपर वापस से भेज दिया तो हमारे आ चुका है इतना, इसका फिर से डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं।
ये वाई वन का वाई टू, ये one plus x y two, तो यहाँ पर आपको you into भी लग गया तो वन प्लस एक्स को रहने दिया, वाई टू का वाई थ्री, यहाँ पर वन प्लस एक्स को रहने, ये इसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे और वाई टू का आपको रहने देंगे। तो यहाँ पर आपको इसको माइनस वन बगल में वन प्लस एक्स का पावर माइनस टू, मतलब क्लियरली आपको इक्वेशन थ्री की बात करें तो ऐसा आ चुका है। फिर इसमें हम जीरो पुट करेंगे, ये y two plus one plus x y three plus y two बराबर इतना आ चुका है। एक्स के जगह पर यहाँ पर भी हमने क्या किया, जीरो पुट किया। अब जीरो पुट करने का मतलब हुआ ये तो आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, लेकिन माइनस में, क्योंकि ये तो प्लस वन लेकिन ऊपर माइनस बैठा हुआ है। तो यहाँ पर वाई टू जीरो, ये आपको डबल वाई टू है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर y two zero, y two का मान आपको वन आ चुका है, यहाँ पर भी वन डाल दिए, ये आपको वाई थ्री, ये तो वन हो चुका है, तो वाई थ्री जीरो का मान हमने आसानी से निकाल लिया, ये वन वन टू इधर भेज दिया minus three, y three zero का मान, वाई थ्री जीरो का मतलब हो गया आपको f triple dash zero. And आगे हम फिर से इसका निकाल लेते हैं, कम से कम सीरीज बनाने के लिए तीन टर्म हमारे पास होना चाहिए, जो आपको दो टर्म आ चुका, एक वन एक माइनस थ्री, एक और ले आते हैं, जो वाई इसका इक्वेशन थ्री का हम क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएशन कर लेते हैं। ये टू वाई थ्री कैसे, देखिए ये हमारा इसी प्रकार का इक्वेशन थ्री, लेकिन ये ऊपर में लिखा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। वाई टू का आपको वाई थ्री, लेकिन ये टू वाई टू है ना, तो two y two three y three two y three लिख सकते हैं। वाई टू का डिफ्रेंशिएशन वाई थ्री, ये one plus x y four कहाँ से आ गया, तो ये देख लीजिए, ये वन प्लस एक्स से वाई थ्री का you into भी इसमें लगा दिया, तो आपको लिख दिया हमने। यहाँ पर आपको वन प्लस एक्स को रहने दिया, वाई थ्री का वाई फोर हो चुका है, plus y three one plus zero कैसे, तो देखिए वाई थ्री को रहने दिया, इसका डिफ्रेंशिएशन आपको वन प्लस जीरो। अब देखिए यहाँ पर ये, ये ऊपर चला जाएगा तो minus two minus minus one बगल में, माइनस टू बगल में, वन प्लस एक्स का पावर माइनस थ्री, ये माइनस टू रहेगा तो माइनस वन आपको जुड़ेगा तो आपको माइनस थ्री हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये टू वाई थ्री है, one plus x y four, और ये आपको वाई थ्री, ये माइनस वन माइनस वन कहानी खत्म, टू और बच जाएगा वन प्लस एक्स का माइनस थ्री, नीचे भेज दिए, यहाँ पर एक्स के बराबर जीरो पुट कर दिए, तो क्लियरली जीरो पुट करने के बाद देखिए ऐसा आ चुका है। यहाँ पर देखिए one plus zero y four का मान चाहिए हमको, वाई थ्री का मान कितना है मालूम है, तो देखिए माइनस थ्री मालूम है, माइनस थ्री हमने रख दिया, और यहाँ पर आ चुका है वाई फोर का मान इलेवन आ चुका है। अब यहाँ पर आपको सॉल्व करना क्या है वो देखिए, बाय Maclaurin theorem, इस थ्योरम का हम प्रयोग करते हैं। यहाँ पर एफ जीरो का मान, एफ डैश जीरो का मान, सबका मान हम पुट करते हैं बारी बारी से, तो इतना आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर आगे भी इसमें टर्म आएगा, यहाँ पर प्लस हम डॉट डॉट दे देते हैं, आगे भी चलेगा इन्फिनिटी तक। ये एक्स स्क्वायर बाई टू कहाँ, ये वाला, ये सब जीरो हो चुका है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर one plus one by two ये कहाँ से आ गया, देखिए माइनस थ्री को हमने तोड़ा, देखिए कैसे, ये minus three one plus one by two को यदि हम मल्टीप्लाई करते मतलब जोड़ कर लिखते तो क्या होगा, दो इकाई दो एक तीन बट्टा छः, बिल्कुल ये वन बाई थ्री कहाँ का आ गया मालूम है, ये वन बाई थ्री देखिए हमारे पास ये माइनस थ्री है, माइनस थ्री तो आपको रहेगा ही, फैक्टोरियल थ्री को हम तोड़ के लिख रहे हैं, मतलब ये दोनों को मिला के हम ऐसे लिख रहे हैं। देखिए ना फैक्टोरियल थ्री को क्या लिख सकते हैं, सिक्स लिख सकते हैं। देखिए फैक्टोरियल थ्री को हमने क्या लिख सकते हैं, सिक्स लिख सकते हैं। पहले से थ्री हमारे पास है तो वापस से देखिए इसको तोड़िएगा तो वापस से हमको तीन बट्टा फैक्टोरियल थ्री, देखिए तीन बट्टा फैक्टोरियल थ्री वापस से मिल जाएगा। एक्स क्यू को रहने देते हैं, एक्स क्यू का कोई यहाँ पर काम ही नहीं हो रहा। यहाँ पर देखिए फिर दो एक दो इकाई दो एक तीन, फैक्टोरियल थ्री को हम सिक्स लिख सकते हैं। इसी प्रकार हमने यहाँ पर तीन को रहने दिया, तीन दूना छः, दो को हमने इधर भेज भेज के काम कर लिया, देखिए यहाँ पर छः। अब देखिए यहाँ पर आपके पास इस तरीके से आ चुका और यहाँ पर ग्यारह को भी इसी प्रकार तोड़ लिए। देखिए ग्यारह को कैसे तोड़ेंगे, ये टू है, ये वन है, ये आपको थ्री है। आप देखिए ये इसको क्या कर सकते हैं, दो तिहाई छः, एलसीएम लेंगे तो दो तिहाई छः मतलब ग्यारह बट्टा छः आपके पास आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए ये क्या लिखा हुआ, फोर है, क्या है ये आपके पास फोर, ये फोर कैसे आया, यहाँ तो फैक्टोरियल फोर था, तो मतलब तीन दूना छः, तीन दूना छः आपको बगल में आ गया। देखिए तीन दूना छः इतना लाएंगे तभी हम इतना ला सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, ग्यारह बट्टा छः, ये चार को हमने रहने दिया। अब यहाँ पर देखिए इसी इसको तोड़े तो ग्यारह आ गया ना, ग्यारह बट्टा छः, और ये चार, यहाँ पर देखिए ग्यारह और ये छः चौक चौबीस, मतलब वापस हमें फैक्टोरियल फोर मिल जाएगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यहाँ पर ऐसे हम तोड़ सकते हैं, ग्यारह है लेकिन आपको फैक्टोरियल फोर को तोड़ना पड़ेगा, चार को रहने देंगे, छः को इधर भेज देंगे और बट्टा में आ जाएगा ना, दोनों को हम तोड़ के इतना लिख सकते हैं। ये हमारा क्वेश्चन नंबर आपको सॉल्व हो चुका है। इसमें से और क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, जैसे हमारा क्वेश्चन नंबर देखिए 14 जो है इसे सॉल्व करते, ये भी क्वेश्चन अच्छा है तो इसे हम भी सॉल्व कर लेते हैं। 15 भी है तो हम ऐसा क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। यदि आप इस सबको बनाना चाहते हैं तो कोई मुश्किल नहीं है, बिल्कुल आसान है, एकदम नॉर्मल क्वेश्चन, ये सब आप आसानी से बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते, क्वेश्चन नंबर देख जैसे देखते फोर्टीन, तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फिर फिफ्टीन भी देख लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, यदि आप एग्जाम्पल नहीं बनाए हुए तो एग्जाम्पल बना लेंगे, फिर आप इसे बनाएंगे बेहतर होगा, पूरा एग्जाम्पल सॉल्व कर लेंगे, उससे भी आपको एग्जाम में प्रश्न आता है। यहाँ पर साइन एक्स है, कॉस हाइपरबोलिक एक्स है, और यहाँ पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमने साइन एक्स का Expansion लिख दिया, ये कॉस हाइपरबोलिक का Expansion लिख दिया। Expansion नहीं पता है तो आप इसका Expansion देख सकते हैं, ये पहला पेज नंबर में देखेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर Expansion सबका दिया हुआ है, देख लीजिए पूरा का पूरा Expansion मालूम है हमें। देखिए इस तरीके का Expansion सबका दिया हुआ है, expansion of some well known function in the series. देखिए इस तरीके का सबका Expansion हमारे पास है, यदि आप नहीं देखें तो आप देखिए Expansion सबका होगा, और इससे पहले भी सबका Expansion प्रूव्ड भी क्या होगा पीछे देख सकते हैं। साइन एक्स का कॉस हाइपरबोलिक एक्स का। आपको यहाँ पर छोटा सा काम करना है, इस साइड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वन से मल्टीप्लाई करिएगा तो पूरा एक्स स्क्वायर बट्टा फैक्टोरियल टू से इसमें मल्टीप्लाई करिए तो इतना ही, एक्स का पावर फोर फैक्टोरियल फोर से मल्टीप्लाई किए इतना लिख दिए, ठीक है। आगे देखिए, आगे आपको इसमें क्या करना है, इसको हमने सिमिलरली रहने दिया, इसको मल्टीप्लाई कर दिया, एक्स का पावर थ्री बट्टा फैक्टोरियल टू, एक्स का पावर ये दो है ना तो जुड़ जाएगा तीन का पावर पाँच, मतलब एक्स का पावर पाँच हो जाएगा फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल थ्री, फिर इसको मल्टीप्लाई कर दिए इतना, इसमें भी हमने मल्टीप्लाई किया तो मल्टीप्लाई करने के बाद क्लियरली इतना आ चुका है, ये पावर जुड़ जाएगा, x का पावर वन है तो ये पाँच हो जाएगा, x का पावर थ्री है तो आपको सेवन हो जाएगा, तो इस तरीके से आपको हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर छोटा सा काम करना है, x वाला कोई टर्म है नहीं है, लिख दिया, x का पावर थ्री वाला आगे कोई है तो एक यहाँ पर एक यहाँ पर है, x का पावर क्यू कॉमन ले लिया माइनस के साथ यहाँ पर वन बट्टा फैक्टोरियल थ्री, यहाँ पर वन बट्टा फैक्टोरियल टू। अब देखते हैं x का पावर फोर है ही नहीं है, x का पावर फाइव है कहाँ पर, एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, मतलब कॉमन ले लिया, और कॉमन लेने के बाद वन बट्टा फैक्टोरियल फाइव, यहाँ पर से वन बट्टा फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल थ्री, और यहाँ पर वन बट्टा फैक्टोरियल फोर। आगे वाला जो टर्म आता ही रहेगा, हमको सीरीज बनाने के लिए कम से कम तीन टर्म चाहिए, तो तीन टर्म हमारे पास है। आगे देखते हैं, ये आपको फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल टू है, इसका मतलब आपको क्या तीन का आपको कितना हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री मतलब छः, इसका एलसीएम ले लीजिएगा। एंड यहाँ पर देखिए वन बट्टा फैक्टोरियल टू है, यहाँ पर वन बट्टा फैक्टोरियल टू, ये वाला फैक्टोरियल फाइव और फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल थ्री, इन दोनों को आपको तोड़ना है। फैक्टोरियल फाइव मतलब 120 और ये आपको छः दूना बारह, ये चौबीस, आपको इस तरीके से आ चुका है। इसका एलसीएम 120, यहाँ आपको बारह दाई कि एक सौ बीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस, इस तरीके से हमने तोड़ लिया, मतलब सीरीज आ चुका है। एक्स प्लस टू एक्स का power three factorial three minus four x का पावर फाइव फैक्टोरियल फाइव आ चुका है। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन था। अब चलते क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर। देखिए ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है तो इसे भी सॉल्व कर ही लेते हैं। Y बराबर ई का power x cos hyperbolic x हमने मान लिया, इसी ये फंक्शन ही है, एफ एक्स भी इसको कह सकते हैं, मुश्किल नहीं है, एफ एक्स ही है ये। एंड यहाँ पर देखिए एक्स के जगह पर जीरो पुट किया तो हमारे पास आ चुका है ई का पावर जीरो और कॉस हाइपरबोलिक एक्स, मतलब हाइपरबोलिक का मतलब समझिए इसमें मान पुट कर रहे हैं, ई का पावर जीरो ई का पावर माइनस जीरो, मतलब आपको इतना आ चुका वन बाई वन, ई का पावर जीरो, ये one plus one, one plus one मतलब टू, टू बाई टू, one हो जाएगा वापस से, मतलब वाई वाई जीरो बराबर वन आ चुका है, मतलब एफ जीरो बराबर भी वन कह सकते हैं, मुश्किल नहीं है। ये साइन हाइपरबोलिक एक्स के लिए आपको याद रखना है, मतलब यहाँ पर आप जीरो पुट करिएगा तो इसका आपको जीरो ही हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। डिफरेंशिएशन करते हैं एक्स के रिस्पेक्ट में, किसका, तो आप देखिए यहाँ पर ये है वाई वन निकाल लेंगे ई का पावर एक्स, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर you into भी लगा रहे, you into भी लगा रहे या we भी इंटू you लगाइए, कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पर देखिए कॉस हाइपरबोलिक एक्स है और यहाँ पर हमने इसका डिफरेंशिएशन किया ई का पावर एक्स का, तो ई का पावर एक्स का हो गया आपको इतना ही और ए, और ये कॉस हाइपरबोलिक एक्स को रहने दिए। अब देखिए यहाँ पर फिर से हमने यहाँ पर ई का पावर एक्स को रहने देंगे, कॉस हाइपरबोलिक का साइन हाइपरबोलिक एक्स। अब ई का पावर एक्स ए है ना, ये ये ए है, ये कॉस हाइपरबोलिक एक्स है, तो इसके जगह पर आपको इन दोनों को मिलकर आपका वाई बन जाएगा, ए को छोड़कर। तो हमने इसको पहले इसको लिख दिए, कोई मुश्किल नहीं है। ई का power x x sine H x, H x नहीं हाइपरबोलिक एक्स बोलेंगे। यहाँ पर ए इंटू वाई, वाई हमारा देखिए वाई क्या है, तो वाई देखिए हमारा ये वाला टर्म है, तो इसके जगह पर हमने वाई भेज दिया इतना की जगह पर, और ये हमारा इक्वेशन वन है, क्योंकि अगला हमको निकालना है वाई टू निकालना पड़ेगा। अब यहाँ पर हम पुट करते हैं एक्स के जगह पर जीरो, तो आप देखिए यहाँ पर वाई वन जीरो, तो वाई वन जीरो का मतलब हो गया आपको क्या, एफ डैश जीरो, याद रखेंगे इसे भूलना नहीं है। अब देखिए ई जीरो, ई का पावर जीरो, फिर हमने पुट कर दिया, ये तो आपको जीरो ही बनेगा, मुश्किल नहीं है। ए वाई जीरो मतलब आपको वाई जीरो का मतलब क्या हो गया, आपको वन लाए थे तो वन, तो ए हमारा आ चुका है इतना। अब देखिए अगेन डिफ्रेंशिएशन करते इक्वेशन वन का, इक्वेशन वन इस तरीके का दिखता है, इसका डिफ्रेंशिएशन किया, ई का पावर एक्स को रहने दिया, साइन का आपको कॉस हो गया, यहाँ पर साइन को रहने दिया, ई का पावर एक्स का आपको ए आपको कांस्टेंट है इसलिए ए आपको बगल में आ रहा है, ए वाई वन, मतलब यह हमारा क्लियरली आ चुका है, इसके जगह पर वाई पुट कर दिए, क्वेश्चन ही है हमारा ये। यहाँ पर इसे इक्वेशन टू मान लिया, एक्स के जगह पर वापस से हम क्या करते हैं जीरो पुट करते हैं, जीरो पुट करेंगे तो क्या होगा वाई टू जीरो, ये देखिए यहाँ पर जो भी एक्स है सब जगह जीरो पुट कर दीजिए, तो वाई की जगह पर कुछ नहीं तो आप जीरो रखना है यहाँ पर, A Y one zero, Y one का मान हम निकाल चुके हैं कितना, ए निकाल चुके हैं, ये आपको वापस जीरो हो जाएगा क्योंकि साइन हाइपरबोलिक एक्स है, जीरो पुट करिएगा कहानी खत्म इसका। ये one plus A into A, क्योंकि ये आपको ए से ए मल्टीप्लाई, इसका मान ए है और वाई जीरो का मान वन है, तो हमारे पास clearly one plus A square आ चुका है इतना। फिर इसका डिफ्रेंशिएशन करते इक्वेशन टू का, इक्वेशन टू देख लीजिए, ये रहा, इसका y का आपको हो गया वाई वन, ए का बगल में, वाई वन का वाई टू, ए बगल में, और यहाँ पर देखिए ए कांस्टेंट बाहर है इसलिए u इंटू we, ई का power x cos hyperbolic x हो चुका है, साइन का आपको रहने देंगे, ई का पावर एक्स ए। क्लियरली हमारे पास इतना आ चुका है और इसके जगह पर वाई पुट करने के बाद यहाँ पर एक्स के जगह पर जीरो पुट कर देते हैं, तो एक्स के जगह पर जीरो मतलब वाई थ्री जीरो, यहाँ से भी आपको निकल गया, निकल जाएगा वाई वन जीरो का मान ए है, यहाँ पर ए वाई टू जीरो का मान वन प्लस ए स्क्वायर निकाल चुके अभी जस्ट निकाले, ए वाई जीरो का मान वन, मतलब क्लियरली हमारे वाई थ्री जीरो का मान आ चुका है इतना, आपको इतना आ चुका है। यहाँ पर अब इसका जो है एक्सपेंशन सीरीज में पुट करते हैं। अब देखिए बाय Maclaurin theorem का प्रयोग करते ये सूत्र है, इसमें आपको लिखना है। ई का पावर एक्स फंक्शन हमारे पास इतना है, ये एफ जीरो मतलब वन है, ये एक्स एफ डैश जीरो का मान, ए एफ डबल डैश जीरो का मान, एफ ट्रिपल डैश जीरो का मान हमने रख दिया। यहाँ पर क्लियरली हमारे पास ये एक्सपेंशन, ये सीरीज हमारा आ चुका है, ई का power x cos hyperbolic x. हम यहाँ पर वही क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है।